जेहिन सात्यों खबर मदिपदेश आ रही है मदिपदेश के चीनवाड़ा के उमर्य गाओं के रहने वाले वात्य सेना के जवान करन पाल वीर गति को प्राप्त हो गया है मिली जानकारी के अनुशार उनकी उमर 28 वर्थी और वर्तमान में अलवर्थ में तैना थे बता जाया रहा है कि दूर्थी के ड़ना तबी बिगड़ने के कारण नागपूर अस्पिताल में बढ़ति करवाया गया है जहां उन्होंने अंतिम सास लिया और वीर गति को प्राप्त हो गया है आपको बता दे कि काल सेना के विशेश्वान से उनका पार्थिव शरीर उनके पैत्रक निवास इस्तान उम्रिया लाया गया है जहां सहीत परिजिनों के अंतिम दर्शन करवाये और सहीत के परिजिनों को तिरंगा स्वपा गया साथ में सेना की टुकडी मौजूद थी जिनोंने सहीत को मातमी धुन बजा हवाई फायर कर गौड ओफ ओनर दिया वहीं अंतिम विदय में उमडे हज़ारों लोक ने भारत माता के चैकारों से आस्मान गुनजायम कर दिया वहीं मात्र भुमी के रखवाले छिन्दवाडा के लाल करन पाल्स अमर रहे के नारों से आस्मान गुनजायम हो गया इनके पार्थियों को अपंचतत्व में विलीन किया गया है और इनके अंतिम विदाई राज के सम्मान के साथ हुई सहिदत की सुचना के बाद से छेतर में मातम पसरा हुआ है और हर उनकी सहिदत को सलाम कर रह है जे हिन जे भारत वंदे मातरम स्क्तर पारके बाहा दल आग सक्टी को सहिदत् है छाद बाद अर्थियों जैस की सुचना का जब ची का उया है